राजू खता है कानों के बीच में भेज़ा क्यों रहता है जब कान भाईरी पड़ती है तो बात भेजे में गुस्ती है दोस्तों साउथ की वन अप दा मच अवेटेड एक्शन ड्रामा मूवी जिसका नाम है भगवन्त केसरी और अगर आप इस मूवी के हिंदी डब में रिलीज होने का वेट कर रहे थे तो फाइनली दोस्तों इस मूवी को लेकर बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है तो सारी जानकारी के लिए इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक जरूर देखना है तो कि इस वीडियो के लाश्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि साउथ की एक नई मूवी हिंदी ड़ड में रिलीज हो चुकी है जिसको आप अभी अपने मूबाइल में देख सकते हो लेकिन उसका सामना होता है बस्ती में रहने वाले एक सधारन व्यक्ति से जो कि देखने में तो सीधा साधा है लेकिन उसके अंदर बहुत ही ज़ादा पावर है और उसके अंदर बहुत ही ज़ादा गुस्ता है और जो कर्रप्शन करता है गरीबों के ऊपर अत्याचार करता है वो उसका काल बनकर आता है जिसके आगे की कहानी जानने के लिए आपको पूरी मूवी देखनी होगी और खबरों की माने तो इस मूवी की स्टोरी के अंदर छोटे-छोटे टुइस्ट डाले गए हैं जो के आपके दिमाग को घुमा कर रख देंगे और इस मूवी के अंदर इंटरेस्ट पैदा करेंगे वहीं अगर बात करें इस मूवी से जुड़ी latest update की और release date की तो से पहले आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि नंदा मुरी बाला किष्ण को अपनी मूवीज को पैन इंडिया लेवल पर रिलीस करना चाहिए या नहीं आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताना और अगर बात करें इस मूवी से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट की तुम आपको कि इस मूवी की शुटिंग पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है फिलाल पोस्ट प्रॉड़क्षन का काम चल लहा है और आधे से ज़ादा पोस्ट प्रॉड़क्षन का कम प्लीट भी हो चुका है और इस मूवी को अपने सही समय पर यानि के 19 अक्तूबर को सिनिमा घरों में रिलेस कर दिया जाएगा वहीं अगर बात करें दुसरी साथ मूवी की जो के हिंदी डब्ड में रिलेस हो चुकी है तो ये एक रोमांटिक एक्शन मूवी है जिसका नाम है फलक नुमादास और अगर आप इस मूवी को हिंदी डब्ड में अभी देखना चाहते हो तो ये मूवी Amazon Prime वीडियो पर अवेलेबल हो चुकी है जिसके अंदर आपको विश्वक सेन देखने को मिलेंगे